हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे ENG versus NAM Dream11 prediction, यानी इंग्लैंड और नामीबिया का मैच है और बेहद ही इंपॉर्टेंट मैच है इंग्लैंड के लिहाज से। इंग्लैंड को अगर अगले राउंड में जाना है, ये मैच में विन करना होगा, वरना स्कॉटलैंड उनको कंपटीशन दे रही है। लेकिन क्योंकि पिछला मैच इंग्लैंड ने ओमान को बहुत बुरी तरह हराया, तीन ओवर में टारगेट चेस कर दिया भाई, इतना क्विक विन किया, तो उनका रन रेट आसमान छूने लगा है और स्कॉटलैंड को या तो ऑस्ट्रेलिया को हराना होगा या फिर इंग्लैंड को ये मैच हारना होगा स्कॉटलैंड के अगले राउंड में जाने के लिए। बड़ा इंपॉर्टेंट मैच है, मजा आएगा, वीडियो को फुल देखना। काफी यहाँ पे आपके लिए अच्छी इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। टेलीग्राम पे दोस्तों अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हो, टेलीग्राम पे भी जुड़ जाए, लिंक मिलेगा वीडियो डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में, क्योंकि यहाँ पे मैं दोस्तों बल्लेबाजी क्रम के साथ ऑफिशियल अपडेट्स भी देता हूँ, बेस्ट से बेस्ट आप कर पाएंगे। जल्दी से टेलीग्राम पे आ जाए विदाउट वेस्टिंग your time, ठीक है। बल्लेबाजी क्रम, ऑफिशियल गेम चेंजर्स और वॉइस मैसेजेस भी भेजता हूँ दोस्तों। साथ ही में यूट्यूब पे आप वीडियो देख ही रहे हो, ये वीडियो के नीचे आपको लाइक बटन मिलेगा, लाइक जरूर करें, चैनल पे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे मैं सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस जो आपको डालता हूं मिलती रहें और बेस्ट से बेस्ट आप और मैं दोनों करते रहें। ये मैच होने वाला है फिर से एंटीगुआ में, जहां पे लास्ट टाइम इंग्लैंड तीन ओवर में ओमान को हरा के आई। भाई एक अच्छी पिच थी जहां रन बनने चाहिए, लेकिन इंग्लैंड की बॉलिंग इतनी बेहतर थी कि ओमान को एकदम तोड़ के ही रख दिया। तो यहाँ पे फिर से कुछ वैसा एक्सपेक्ट कर सकते हो, England is favourite to win Namibia के सामने। पिछले जो तीन मैच हुए उस पर आप देखोगे डिसेंट स्कोरिंग लगी है, लेकिन अगर आप देखोगे ऐसी मैचेस में स्कोरिंग कई बार कम हो जाती है जहां वन साइड काफी ज्यादा स्ट्रांग हो। दोस्तों कट करना। दोस्तों तीनों मैच में आपको दर्शाना चाहूंगा। पहले मैच में ओमान ने यहाँ पे 150 किया, स्कॉटलैंड 153। रन्स आपको दोस्तों थोड़े से कम दिखेंगे, लेकिन आप समझो कि वो टीम्स की वजह से है। ऑस्ट्रेलिया ने नामीबिया को 72 पे रोका, खुद देखो कितनी आसानी से चेस कर दिया छह ओवर में। ओमान को 47 पे रोककर इंग्लैंड ने भाई तीन ओवर में चेस कर दिया स्कोर। तो ये सामने वाली टीम पे भी डिपेंड करता है भाई, पिच से ज्यादा कई बार टीम पे भी डिपेंड कर जाता है। अगर वो इतनी स्ट्रांग नहीं है, रन नहीं कर पाती। यकीन मानिए ग्राउंड ठीक है, रन बनने चाहिए। तैंतीस में इक्कीस फास्ट, ग्यारह स्पिन, एक रनआउट। बट अगेन अगर इंग्लैंड की पहले बॉलिंग आए तो जैसे ऑस्ट्रेलिया ने नामीबिया को रोका, इंग्लैंड भी रोक सकती है। इंग्लैंड यहाँ पे फेवरेट रहेगी मैच जीतने को और काफी भूखी भी रहेगी, काफी हंग्री भी रहेगी ये मैच जीतने को, क्योंकि उनके क्वालिफिकेशन का सिनेरियो इस पर डिपेंड होता है। अगर मैं बात करूं दोस्तों इस ग्राउंड के वेन्यू स्टैट्स की, यहाँ पे गराड इरास्मस ने छत्तीस किए थे, चौबीस not out Buttler ने एक एक मैच यहाँ पे खेला है, बाकियों के आप कम स्कोर यहाँ देख सकते हो। राशिद इकलौते मैच में चार विकेट, आर्चर तीन विकेट, मार्क वुड तीन विकेट, डेविड वीज ने एक मैच में एक विकेट। तो ओवरऑल नंबर्स दोस्तों आपको यहाँ देखने को मिल गए इस वेन्यू के भी। मैं आपको फटाफट से लेके चलता हूं हमारी पहली टीम नामीबिया के ऊपर। नामीबिया की टीम है तो बढ़िया, लेकिन इस टूर्नामेंट में अपना जलवा नहीं दिखा पाई। फुल स्टैट्स इन्फो सबके आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन पहले रिसेंट फॉर्म, कोई भी नया प्लेयर आ सकता है। नामीबिया बाहर हो चुकी है, मे बी किसी को मौका दे जाए। लेट से कि यहाँ पे मौका दे देंगे बेन शिकोंगो को, तो इनकी फॉर्म है zero two two three one one wicket. Of course England के सामने दिक्कत आएगी, बट आपको सबके बारे में पता रहेगा तो बेहतर आप कर पाओगे। यही टीम एक्सपेक्ट कर रहा हूं दोस्तों। बेन शिकोंगो को यहाँ पे टीम मेरे को लगता है फिर से मौका दे सकती है। हालांकि मेरे को ये भी लगता है कि नामीबिया की टीम चेंजेस करे या ना करे, इंग्लैंड यहाँ पे भारी पड़ेगी, तो मैं इंग्लैंड के प्लेयर ज्यादा रिकमेंड करूंगा।
और आपको यहाँ पे मैं बता दूं कि गरहार्ड इरास्मस इनके मेन ऑलराउंडर हैं, साथ में डेविड वीज, ये दो खिलाड़ी आप जरूर रखो। बॉलिंग अगर पहले आए रूबेल ट्रम्पलमैन भी अच्छे ऑप्शन है। इनके left arm spinner Ben Scholtz भी ठीक है। ये तीन चार प्लेयर में ही आप अपना चयन करो तो बेस्ट रहेगा। लास्ट मैच में दोस्तों नामीबिया को बहुत कड़ी हार मिली थी और वो फिर से एक्सपेक्ट करता हूं इंग्लैंड के हाथ भी हो, ये चीज देख के चलना। तीन में से दोस्तों ये मैच जो है एक जीती है, वो भी ये सुपर ओवर जीते थे ओमान के आगे, बाकी दो मैच ये हारे हैं। माइकल वैन लिंगन इनके ओपनर ने जीरो और दस रन किए दो मैचेस जो खेले, चौबीस बीस और दो रन निकोलस डेविन ने, फ्राइलिंग पैंतालीस बारह एक, बावन तेरह बावन छत्तीस, टोटल अच्छे खेले हैं बावन छत्तीस के साथ इरास्मस, और किसी की बड़ी स्कोरिंग नहीं है। ये एक जैन ग्रीन के अट्ठाईस आए थे, David Win nine not out fourteen one, बड़ी स्कोरिंग नहीं कर पाए। टीम विद द बैट यहाँ पे लैक कर रही है और मैं फिर से यही आपको बताऊंगा कि यार आपको सजेस्ट करूंगा इनफैक्ट कि यार यहाँ पे बॉलर्स में आप थोड़ा सा फिर भी सिलेक्शन कर सकते हो, बल्लेबाज में आप सिर्फ गरहार्ड इरास्मस डेविड वीज पे ही भरोसा करो क्योंकि वो बड़े खिलाड़ी भी हैं और दोनों बॉलिंग भी करते हैं। यहाँ पे आपको दोनों का नाम देखने को मिल रहा है। तीन मैच चार wicket Gerhard Erasmus, David Wiese तीन मैच चार विकेट, सेम ट्रम्पलमैन तीन मैच में पांच विकेट है, ये भी एक अच्छा ऑप्शन है, इनको भी ट्राई कर सकते हो। स्कॉट्स तीन मैच दो विकेट, अगर और चौथा प्लेयर भी लेना है या ऐसी जगह खेल रहे हो जहां सेवन फोर कॉम्बिनेशन बनता है वहां आप स्कॉट्स को लो, और किसी को लेने की जरूरत नहीं है। लूंगा मैनी, बेन शिकोंगो और इवन जैक ब्रेसल, ज्यादा कोई जरूरत नहीं है इनको लेने की। मेजरली आपको जो ध्यान देना है ऊपर वाले चार बॉलर्स पे देना है और नामीबिया की तरफ से चार प्लेयर आपके ये हो जाएंगे। बाकी इंग्लैंड तो फेवरेट रहेगी, उनके प्लेयर ज्यादा रखोगे। एक बार देख लो, फिर भी बेंच पे कुछ खास स्कोरिंग हुई नहीं है। फुल स्टैट्स इन्फो भी जिसका आपको दोस्तों गौर करना है आप कर सकते हो। मैं यहाँ पे ले आया हूँ दोस्तों इनके वर्ल्ड कप क्वालिफाइंग के स्टैट्स, ये यूरोप से क्वालिफाई किए थे आयरलैंड के साथ, उसमें किस तरीके से स्कोरिंग हुई थी वो आप एक बार रीड कर सकते हो। मैं आपको लेके आया हूँ इंग्लैंड के ऊपर। टीम बढ़िया है, चेंजेस करने को कर सकती है बट जरूरत ज़्यादा खास लग नहीं रही, वैसे ही कुछ रहना चाहिए। लास्ट मैच में टॉप ले आए, उतना कुछ खास नहीं किया लेकिन टीम ने बढ़िया किया था ओवरऑल। फुल आप रिसेंट फॉर्म टीम की देख सकते हो, बढ़िया टीम है। और यहाँ पे आपको लास्ट मैच में उन्होंने ओमान के सामने अपना फुल बॉलिंग से दमखम दिखाया, कुछ वैसी ही टीम खेलनी चाहिए। अगर सैम क्यूरैन को टीम मौका देना चाहे दे सकती है, बाकी और कोई चेंज उम्मीद नहीं कर रहा। पिछले मैच में आसानी से इंग्लैंड की टीम जीत गई थी। अब इनका देखो तीन मैच तीनों अलग अलग रिजल्ट, एक हारे ऑस्ट्रेलिया से, देन एक मैच ये जीते हैं ओमान से पिछला, और एक इनका नो रिजल्ट हुआ है स्कॉटलैंड के सामने। अब यहां पे आप स्कोरिंग देखो, पहला मैच में तो देखो ना किसी की बल्लेबाजी नहीं आई, ये साइन का मतलब है डिड नॉट बैट, ठीक है, क्योंकि पहले मैच इनका दोस्तों बारिश से धुल गया, किसी की बल्लेबाजी नहीं आई। दूसरे मैच में भी आप देखोगे सैंतीस रन सॉल्ट, बयालीस बटलर, जैक्स दस, सात रन बेस्ट्रो, बीस नॉट आउट यहाँ ब्रूक, पच्चीस यहाँ मोइन अली, पंद्रह लिविंगस्टोन। अगले मैच में तो भाई इन्होंने आसानी से चेस कर दिया, जिसमें सिर्फ बारह सॉल्ट और जॉस बटलर ने चौबीस नॉट आउट किए। बेस्ट यानी कि बल्लेबाजी अभी तक बटलर ने करी है। पिछले मैच में भी बॉलिंग ने दमखम दिखाया, अगर फिर से नामीबिया के सामने बॉलिंग आती है तो बॉलर्स पे ज्यादा ध्यान रखना, सीवीसी भी उन्हीं को ट्राई करना, यही सजेशन रहेगी, क्योंकि बॉलिंग टीम ने बेहतर करी है बल्लेबाजी के मुकाबले। इनफैक्ट बल्लेबाजी ऑस्ट्रेलिया के सामने प्रॉपर आई थी इनकी। आदिल रशीद तीन मैच पांच विकेट चार ओवर करेंगे, जोफ्रा तीन मैच चार विकेट चार ओवर करेंगे, मार्क वुड तीन मैच में तीन विकेट, जॉर्डन लास्ट मैच खेले नहीं, लियाम लिविंगस्टोन एक से दो ओवर कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, मोइन अली दो से तीन ओवर कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, टॉपले ओवर डाल जाएंगे। लास्ट मैच में तीन ही ओवर किए, बट चार ओवर की उम्मीद कर सकते हो। इनके बॉलिंग प्लेयर्स मैक्सिमम लेके जाओ, आपको पता है चार तो इनके बॉलर आदिल रशीद, आर्चर, वुड और टॉपले हैं। फिफ्थ बॉलर का रोल दोनों लियाम और मोइन अली मिलके भी कर सकते हैं, ठीक है। बेंच पे जॉर्डन है, एक मैच में एक नॉट आउट किया था और कुछ खास देखने वाला नहीं है। फुल स्टैट्स इन्फो आप देख सकते हो दोस्तों, ये सारे आपको मैंने दिखा दिए। अब <laughs> इंटरेस्टिंग है मैचअप्स, मैचअप ज़्यादा है नहीं, सिर्फ डेविड वीज खेले हैं वर्ल्ड लीग्स में, वही मैचअप मिलेंगे। तो डेविड वीज भाई साहब टॉपले पे दो बार आउट है, अच्छा ठीक है। जॉर्डन पे एक बार, मोइन अली पे एक बार, टी ट्वेंटी एक बार वनडे में, तो ये तीन के आगे ये आउट हुए हैं। और सबको डेविड वीज ने बॉलिंग डाली है, लेकिन आउट सिर्फ दो खिलाड़ियों की की है, एक फिल सॉल्ट, बाकियों के आगे नॉर्मल है, और एक नहीं बल्कि उल्टा दो बार इन्होंने लियाम लिविंगस्टोन को आउट किया है। तो ये सारे मैचअप भी हमने देख लिए। लास्ट हमारी जो स्लाइड रहेगी वो रहेगी यहाँ पे warm up stats of Namibia. England ने कोई वार्म अप मैच खेला नहीं था, इन्होंने जबकि तीन खेले थे, फिर भी आप देख सकते हो। मैं आपको अपनी टीम करने लेके चलता हूं दोस्तों। इंग्लैंड के फेवर में टीम बनाएंगे और उनके दोनों ओपनर्स हमारे विकेट कीपिंग सेक्शन में बटलर और सॉल्ट, जिसमें बटलर विकेट कीपिंग करेंगे, सॉल्ट और बटलर दोनों बल्लेबाजी भी करेंगे ओपनिंग पे, तो मस्ट हैव रहेंगे। जबकि जेने ग्रीन आपको विकेट कीपिंग करते दिखेंगे, जेपी गोडजे बल्लेबाज के तौर पे बेहतर है जेने ग्रीन से, बट उन्हें मौका नहीं मिल रहा। हैविंग सेड दैट मैं दोनों को नहीं लेके चलूंगा। अब इंग्लैंड की पहले बल्लेबाजी आई या बाद में, विल जैक्स एक सेफर ऑप्शन है, इंश्योरेंस है, एक विकेट जाते ही विल जैक्स आएंगे इंग्लैंड की तरफ से। लेकिन अगर दो विकेट जाती है जॉनी बेस्ट्रो आएंगे, तो वो भी आप रखना चाहो रख सकते हो। मैं ऐसा करूंगा, अगर इंग्लैंड बैट फर्स्ट है जॉनी बेस्ट्रो को रखूंगा, बैट सेकंड है तो मैं नहीं रखूंगा। जॉनी बेस्ट्रो के अलावा जे स्मिथ है जो आजकल बॉलिंग कर नहीं रहे, नी इशू की वजह से नी इंजरी चल रही है, वरना बेहतरीन ऑलराउंडर है, बट यहाँ पे आज बल्लेबाज खेले हैं अभी तक। निको डेविन ने ठीक खेला, ट्वेंटीज की है, बट मैं रख नहीं रहा, ओपनिंग पे आएंगे। हैरी ब्रूक थ्री डाउन है, Michael van Lingel, Ben Duckett, Matt Kruger, मैं किसी को पिक नहीं करूंगा। ऑलराउंडर में दो नामीबिया के बेस्ट खिलाड़ी हैं, गेरार्ड मरे इरास्मस और David Wiese. Merwe Erasmus off spin करते हैं और बहुत बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं, जबकि डेविड वीज आपके मेन आप कह सकते हो मीडियम पेसर हैं, जो कि आपको बल्ले से भी कंट्रीब्यूट करते दिखेंगे। सबसे एक्सपीरियंस खिलाड़ी नामीबिया की तरफ से। बॉलिंग लाइनअप में ही दोस्तों मोइन अली और लियाम लिविंगस्टोन का भी जिक्र है, क्योंकि ये फिफ्थ बॉलर का रोल करेंगे। चार बॉलर इंग्लैंड पक्के खिलाती है, पांचवें बॉलर का रोल लियाम और मोइन अली करते हैं। देन बीच में जैन फ्राइलिंग है जो अमेजिंग ऑलराउंडर है, हालांकि इस बार इनको भी बॉलिंग कम मिल रही है, ऐसा नहीं है डाल नहीं रहे, एक दो ओवर कर सकते हैं और बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं, इवन तो वन डाउन आ जाते हैं, बट मैं पिक नहीं कर रहा अभी। सैम क्यूरैन को खिला नहीं रहे, मैंने जैसे बताया इंग्लैंड के बॉलर्स मुझे मस्ट हैव है, मैं आर्चर, राशिद, वुड और शांति से टॉपले को लेके जा रहा हूं। नामीबिया का एकमात्र बॉलर, अगर नामीबिया पहले बॉलिंग करे तो ट्रम्पलमैन रहेंगे मेन, क्योंकि ट्रम्पलमैन बहुत अच्छे लेफ्ट आर्मर है जो विकेट ले सकते हैं, टॉल एग्रेसिव बॉलर हैं, अच्छे हैं। बर्नार्ड स्कॉट्स की लेफ्ट आर्म स्पिन भी खराब नहीं है अगर नामीबिया बॉल करे, बट मैं सिंपल गया हूं इंग्लैंड फेवर और कोई मुझे ऑप्शन दिख नहीं रहा बेहतर, तो मैं बस सिंपली इसी टीम के साथ जाने वाला हूं। तो ये सारे हमारे पास दोस्तों सीवीसी के विकल्प हैं। अब सीवीसी के विकल्प में मैं आपको ग्रैंड लीग की भी बात बताना चाहता हूं। एक बार मैं आपको बेस्ट टीम दिखाता हूं with my captain and vice captain. देखो ऑप्शंस बहुत हैं, बट यहाँ पे जोफ्रा आर्चर को मैंने कैप्टनसी दी है, लीथल पेस है, मैं एक्सपेक्ट करूंगा इस ग्राउंड पे विकेट निकाले नामीबिया के सामने। और राशिद को वाइस कैप्टन दिया हूं, आप चाहो तो मार्क वुड को भी दे सकते हो, दोनों अच्छे ऑप्शन हैं। तो मैंने अभी कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन दोस्तों बनाया है, ये आपको मेरा कॉम्बिनेशन देखने को मिल गया। लेकिन मैंने आपसे एक बड़ी जरूरी बात करी, ऐसे मैचेस में ग्रैंड लीग बड़ी अच्छी बन जाती है, अगर स्पेशली इंग्लैंड चेस करे, ओपनर चेस के लिए जा सकते हो। यहाँ Will Jacks की अगर बल्लेबाजी ना ही आई, आप बॉलर्स को ही सीवीसी करो चाहे Will Jacks की, क्योंकि हो सकता है साठ का ही टारगेट मिले और दोनों ओपनर ही मार जाएं। Will Jacks की जगह नामीबिया का कोई बैटर रख जाओ, क्या पता वो Will Jacks की जगह बीस रन मार दे या दस रन भी मार दे और सारे लोग लेके आए Will Jacks, आपकी ग्रैंड लीग में गेम बन जाए। तो ये चीज़ का ध्यान रखना। अगर नामीबिया से कोई बड़ा ट्राई करना है रिस्की सीवीसी, तो ये दोनों ही उनके बेस्ट खिलाड़ी हैं, ट्राई कर सकते हो। लेकिन मैं बॉलिंग सेक्शन में कहूंगा दारोमदार रखो, ओपनर जॉस बटलर पे रखो, क्योंकि वो विकेट कीपिंग भी करते हैं, सारी आपकी टीम बढ़िया बन जाएगी। वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को जरूर से जरूर लाइक करें, मुझे बहुत अच्छा मिलता है मोटिवेशन लाइक करते हैं तो। चैनल पे सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में आपको मिलने आऊंगा, तब तक के लिए ध्यान रखें। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सब्सक्राइब तो आप कर ही चुके हैं। अगली वीडियो में मिलता हूं।